हेलो Free Fire प्लेयर्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि OB 27 के बाद में बेस्ट Character Skill Combination आपके लिए कौन सा होने वाला है, किस स्किल कॉम्बिनेशन को आपको यूज़ करके आप बेस्ट अपना गेम प्ले कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं समझाऊंगा कि कौन सी स्किल आपके लिए क्या वर्क यूज़फुल हो सकती है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी विनती रहेगी कि चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करके ऐसी वीडियो लाता हूँ और अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मुझे बहुत बुरा लगता है। और अपनी उंगलियों को थोड़ा सा और कष्ट देके इस वीडियो को लाइक भी कर देना। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जो आपके लिए सबसे अच्छा होने वाला है। तो आपको पता ही होगा कि हमें एक एक्टिव स्किल वाला कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं और साथ ही में उसके तीन पैसिव स्किल वाले कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं। अभी आपको गेम खेलते हुए इतने दिन हो चुके हैं OB 27 update के बाद में तो आपको पता चल ही गया होगा कि एक्टिव स्किल में सबसे बेस्ट कैरेक्टर कैरेक्टर कौन सा है। तो जी हाँ, मैं वुकोंग की ही बात कर रहा हूँ। तो एक्टिव स्किल में आपको वुकोंग रखना है, क्योंकि वुकोंग कैरेक्टर जो है वो सबसे बेस्ट है अभी फ़िलहाल में अगर Free Fire में बात करें तो। और अगर आप एक क्रोनो प्लेयर हो और आपको क्रोनो यूज़ करना पसंद है और आप सोच रहे हो कि यार वुकोंग थोड़ा सा अटपटा है, मुझे नहीं लगता है कि अच्छा है, तो आप जल्दी से मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि आप वुकोंग यूज़ करके देखो एक बार, ट्रेनिंग ग्राउंड में यूज़ करके देखो। अगर आप यूज़ करना उसको सीख जाते हो ना तो सबसे बेस्ट कैरेक्टर भी फिलहाल में वुकोंग ही है। तो अभी हमने हमारा एक्टिव स्किल कैरेक्टर चुन लिया है वुकोंग को। अब इसके बाद हमारे पास थे तीन पैसिव कैरेक्टर स्किल। तो अब यहाँ पे तीन स्लॉट जो बचे हैं हमारे पैसिव के, उसमें सबसे पहले आपको रखना है मैक्सिम की एबिलिटी। मैक्सिम की एबिलिटी है कि वो चालीस परसेंट फास्ट मेडिकेट यूज़ करता है और OB 27 में इसकी एबिलिटी को बढ़ा दिया गया था। तो वो कैरेक्टर भी फिलहाल में पैसिव में सबसे बेस्ट कैरेक्टर है और मैं पर्सनली उसको यूज़ करता हूँ। जब आप उससे मेडिकेट यूज़ करते हो तो बहुत जल्दी वो मेडिकेट यूज़ कर लेता है। इसका फ़ायदा ये है कि अगर आप वुकोंग बन जाते हो और वुकोंग बनने के बाद आप मेडिकेट यूज़ करते हो तो सामने वाला बंदा आपको मार भी नहीं पाएगा और आराम से आप मेडिकेट यूज़ कर लोगे और बहुत ही जल्दी मेडिकेट यूज़ कर लोगे और आप दो मेडिकेट आराम से यूज़ कर लोगे वुकोंग बन के। तो यहाँ पे ये आलोक का भी काम कर देगा, आलोक से बढ़ के काम कर देगा, बल्कि आपको डेढ़ सौ एच पी तक ये दे देगा। इसी के साथ में कुछ और फ़ायदे हैं, जैसे कि आप मशरूम जल्दी खा पाओगे, वेस्ट अपग्रेडर को जल्दी यूज़ कर पाओगे, साथ ही में जोन डिटेक्टर को भी जल्दी यूज़ कर पाओगे। और जब आप इसको गेम में लेके खेलोगे ना, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इसके कई सारे ऐसे फ़ायदे हैं और आपका गेम का जो एक्सपीरियंस रहेगा उसको ये बहुत ही अच्छा कर देगा। सेकंड स्लॉट पे आपको रखना है केली, क्योंकि देखो Free Fire में जो मूवमेंट स्पीड रहती है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है और केली आपकी उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प कर देती है, क्योंकि केली से आपकी छः परसेंट स्पीड बढ़ जाती है, उससे आपकी मूवमेंट स्पीड भी बढ़ती है और आपको एनिमी को किल करने के लिए या फिर उसको चकमा देने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है आपकी मूवमेंट स्पीड। साथ ही में जब से ये अवेकन का इसमें मर्ज कर दिया गया है तो ये थोड़ा सा डैमेज भी एक्स्ट्रा दे देती है जब इसका अवेकन हो जाती है। तो सेकेंड स्लॉट पर आपको रखना है केली। अगर थर्ड स्लॉट की बात करते हैं, यहाँ पे आपको मैं तीन कैरेक्टर सजेस्ट करूँगा, उसमें से मेन कैरेक्टर रहेगा राफेल। राफेल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप स्क्वाड में खेलते हो तो आपके पास कभी कभी क्या होता है कि टाइम नहीं होता है, अगर कोई बंदा डाउन कर दिया आपने तो उसको फिनिश करने का टाइम नहीं रहता है। अगर आप राफेल यूज़ करते हो तो पैंतालीस परसेंट उसकी जो एच इली एच पी रहती है, यानी कि जो रेड वाली लाइन रहती है, पैंतालीस परसेंट फास्ट डिक्रीज होगी, यानी कि वो जल्दी से मर जाएगा। इसी के साथ राफेल यूज़ करने की वजह से आपकी जितनी भी स्नाइपर गन होगी, जैसे कि A W M, M eight two B, Kar ninety eight या फिर मार्क्समैन राइफल जैसे कि वुड पिकर वुड पिकर ड्रैगन आव और एस के एस, इन गनों में ऑटोमेटिकली साइलेंसर का इफेक्ट आ जाएगा, यानी कि साइलेंसर एक तरीके से लग जाएगा। साथ ही में इसी के साथ में आप इसमें मजल भी लगा सकते हो लेवल थ्री का, तो साइलेंसर और मजल दोनों एक साथ आप इसके कारण यूज़ कर पाओगे। और जो साइलेंसर रहता है ना, अगर हमारी गन में लगा हुआ तो कई बार क्या होता है एनिमी को पता भी नहीं चलता कि हम कहाँ से गोली चला रहे हैं। अगर आपको राफेल पसंद नहीं है तो आप मोको भी यूज़ कर सकते हो। और जो एम ए टू भी चलाने वाले प्लेयर्स हैं उनके लिए मोको सोने पे सुहागा है, क्योंकि जब आप मोको से किसी बंदे को हिट करते हो तो उसके ऊपर छः सेकंड के लिए एक टैग आ जाता है और वो टैग आपके टीममेट्स को भी दिखता है और आपको दिखता है। और उससे क्या होता है, आप आसानी से उस प्लेयर को मार सकते हो। साथ ही में कई बार क्या होता है कि एनिमी इधर उधर घर में इधर उधर भाग रहा होता है तो उससे आप आसानी से उसको ट्रैक भी कर सकते हो। तो ये यहाँ पे मोको की खासियत है। आखिरी कैरेक्टर उन प्लेयर्स के लिए जो सिर्फ ए डब्ल्यू एम चलाते हैं, क्योंकि वो कैरेक्टर जो है वो ए डब्ल्यू एम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। शिराव कैरेक्टर का आपको पता ही होगा कि वो उसका नाम जो उसकी जो स्किल है वो डैमेज डिलीवर स्किल है, यानी कि वो डैमेज डिलीवर करता है। तो अब क्या होता है, जब बंदा कोई हमें मारता है तो एक तो उसके ऊपर निशाना आ जाता है और जो हमारी फर्स्ट गोली रहती है उस पर हंड्रेड परसेंट का हमें आर्मर पेनिट्रेशन मिलता है। लेवल सिक्स की बात कर रहा हूँ। तो उसमें क्या होता है, एट डब्ल्यू एम की एक गोली और उसका खेल ख़त्म। तो ए डब्ल्यू एम प्लेयर के लिए शिराव कैरेक्टर बेस्ट है कैरेक्टर। अगर आप ए डब्ल्यू एम चलाना पसंद करते हो तो शिराव कैरेक्टर आपके लिए बेस्ट रहेगा। अब बात कर लेते हैं जिन प्लेयर्स के पास वुकोंग नहीं है या फिर जिन प्लेयर्स को वुकोंग पसंद नहीं है, आलोक पसंद है, तो उन प्लेयर्स को एक्टिव स्किल में क्या चुनना चाहिए। तो मेरे हिसाब से उनको आलोक के बजाय यहाँ पे K character को चुनना चाहिए, क्योंकि K character थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है आलोक से, क्योंकि यहाँ पे डेढ़ सौ ई पी को एच पी में कन्वर्ट कर देता है और यहाँ पे ई पी भी आपकी ऑटोमेटिकली रिकवर हो जाती है। आपको ए वन टू फोर की तरह यहाँ पे मशरूम नहीं खाना पड़ती है, मतलब ई पी लेने के लिए। तो ई पी डेढ़ सौ हो जाती है हमारी और उसको ऑटोमेटिकली चालू करके छोड़ दो, हमें स्किल को भी एक्टिवेट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती और जब चाहे इसकी स्किल एक्टिव हो जाती है और बंद भी हो जाती है। तो यहाँ पे आपको मैं K character सजेस्ट करूँगा आलोक की जगह पे, और अगर आप वुकोंग यूज़ नहीं कर रहे हो तो K character एक्टिव स्किल में यूज़ कर लो। ये तो था मेरा Character Skill Combination. आपका Character Skill Combination क्या है आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताना, और उसमें क्या चेंजेस हो सकते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते किसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।